दोस्तों नमस्कार आज हम लोग समझेंगे टूल लाइप एंड टेलर्स एक्क्यूशन यह भी एक इंपोर्टेंट टॉप है के अगर पूल इंजिनियरिंग के साफ से देखें तो बहुत बार पूल इंजिनियरिंग के अंदर एक पूछा जा चुका है और भी मैनुपेक्ट पूल इंजिनियरिंगे अब प्रोड़क्शन से रिलेटेड जो सब्जक्ट है उनके लिए भी इंपोर्टेंट है इसलिए इसको समाईना जरूरी है उस समाईने के लिए वीडियो पूरा जरूर देखें चलते हैं सबसे पहले टूल लाइप क्या होती है किसे हम तूल की ल टूल करे तो कि उसकी कटिंग यह होगी है यह है दी टूल कौत करते करते कि अ हो जाए तो भी हम क्या क्या सकते कि टूल की लाइफ इतनी थी कि वाइफ फैल हो गया महला इतनी ही लाइफ जितने दिन चल सका यह क्या होई उसकी टूल की लाइफ यह फिर दूसरी तरह हम क्या सकते हैं कि टूल कटिंग करना बंद कर दे अपने आप क्या कर दे कटिंग करना यह जब set हो कि मन्दब इतने एमे में जो हमकी गिस जाएगी तो उसके बाद उसको बदलना पड़ेगा या अपर वह कटकरना बंद कर दिए तो जो यह जे वह जितनी set है वह पूरी तरह गिस जाएगी उसको भी हम वह भी उसकी tool की life को define उससे भी किया जा सकता यह क्या होती है तूल की life को define करती जो मैंने समझाया है कि इतनी ही तूल की life थी अब तूल की life के उपर कब जादा गिसता है किस पर depend रहता है यह जो टेलर से उन्होंने इसके उपर एक equation बनाई वह एक equation जो भी year बनाई है वो यहाँ पर लिखी हुए है आप पड़ सकते हैं लेकिन जो relation बनाया भी t की power n equal c इसका क्या मतलब होता थोड़ा सा हम लोग समझें बी t c क्या होता इक term आप लोग जानते है नहीं जानते है तो यहाँ पर लिखें बी क्या cutting speed है आप डेलोस्ट करता है यह bt का मतलब यहाँ पर क्या होता द्यान से समझें समझारों आपको द्यान से यहाँ पर सुनना है तो यहाँ पर जो bt का मतलब होगा b direct proportional to 1y t यह इसका relation होता है इस तरह इसका multiply करके constant करके यह equation बनते है इसमें आप clear देख सकते हैं यदि हम velocity increase करते हैं यदि velocity increase करत यहाँ चाहते हैं तो क्या होगी का समझने है यादी हम velocity increase करेंगे तो चूल की life कम होगी और यदि हम चाहते हैं आपको क्यादा हैं और जी क्या होता है नंपर department करती है इनको जो भी इसके जो material होते हैं, उनके लिए अलग-अलग value होती है, small e की, यह मैंने PDF में सब कुछ लिख दिया है, तो आप वहाँ से पढ़ लें, यहाँ पर मैं जादा detail में नहीं बता रहा हूँ, वहाँ पर किस material के लिए क्या value होती है, small n की, यह मैंने उसमें लिखा इस भी मिल जागा, तो ध्यान रखते हैं, यह mt value उसमें मैंने दर्शा दिये, तो आप उसमें देख सकते हैं, उसी graph बगएर अभी जो value के अंसा जो graph बनाएं, वह मैंने दर्शा हैं, तो आप एक बार देख सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर देख रहा है, जो factors होती है, इस किस पर depend करते हैं, पहली क्या होगी, cutting speed, क्या होगी, cutting speed, जो मैंने हाँ पर बताएं, थी, cutting speed पर depend करती है, टूल की life, जैसा मैंने इस relation से बताने कोशिज की, अगर, करते हैं बेलस्य और्फ स्थेर इंक्रीज करते हैं फीड हो श्यक्न प्रेप्ट करते हैं उसके Пड़़ाते हैं उसको बढively कर जानते हैं जो cut कर रहा है उसकी गहराई, लगी होई गहराई कम होती है तो tool की life क्या होगी बढते जाते हैं GEAD करते हैं दैफका का TK to फिर वोती ही tool geometry, tool geometry मोले, noise radius हो गया, rack angle हो गया, clearance angle हो गया, cutting edge हो गयी angle यह सब angle है, इन पर depend करती tool की लाइफ थीख है. फिर tool material, tool material कि सब बना हुआ, cementide है, carbide है, यह क्या होते हैं इनके इन material के ज़ए ज़ज़ carbide है और cementide हो इनके tool life होती है, अधिक होती है. क्योंकि जो hardness of the tool है वाई material उस पर depend करती टूल की लाइब तो cutting fluid पर भी depend करता क्योंकि हम जानते हैं जब cutting करते हैं हम तूल से तो heat generate होती है क्या होती heat generate होती है heat को कम करने के लिए हम होपट जो भी cutting fluid है प्रवाइब कराते हैं lubrication के लिए जिससे क्या होगा वाई smooth तरीके से चलता रहे उपर से heat generate हो उसको भी कम करते है यह सब factor होती है इन पर tool की लाइब depend करती है यह क्या है जो हमारा tool का समय करना है इस पर numerical question पूशिए आते हैं मैं पूशिस करूँगा इस पर numerical कराने की वया आप जब भी मैं कराऊंगा तो वहाँ जान से video देखेंगे समझ में आयागा इस पूल लाइब क्या होती टेलर रेक्विशन क्या होती मैं समझाने कुशिस की उमीद आपको समझ में आया हो